मेरे गार्णी फ्रेंस को वैगी सोंकित रिगार्णी में बहुत बहुत खुशामा देत मेरे गार्णी फ्रेंस इन कार्णी पर बने खुश्रप फ्लावर्स और सामने रखे हुए बलप्स को देकर आपको अंदाजा हो गया होगा कि आज की मेरी वीडियो ट्यूलप्स फ्लावरिंग बलप्स की प्लांटेशन और ग्रोइंग टिप्स के हवाले से है आज से चार साल पहले मैंने दो वराटीस के ट्यूलप्स के बलप्स लगाए थे एक यह चीज़ा से आप यह कार्ट पर देखने हैं ट्यूलप्स हैं यह जुवान है और दूसरा है यह ट्यूलप्स है डगनस बेडर तो बहुत अच्छी इनकी गरोध हुई और साथ आज इन पे फ्लावर्स हैं यह निकले हैं जैसे यह फ्लावर्स आप देख रहे हैं इसमें यह दो शेप यह फ्लावर्स ते एक यह कप शेप में था फ्लावर्स और दूसरा यह स्टार्ड शेप में फ्लावर्स तो मेरे गरोध हैं तो ट्यूलप्स की बेतहाशा वराइटी बेतहाशा कलर्स और ता शाशास में कलर सेंस में लेकिन उस वक्त अपने गार्णिंग फ्रेंस के लिए मेरा चार सार पहले कोई गार्णिंग चैनल नहीं था इस दफा मेरे फेस्बुक के दोस्तों ने और कुछ गार्णिंग फ्रेंस ने कहा के आप हमें ट्यूलिप्स और हैसिंस पे टेप्स और इन्फोर्मेशन शेयर करें और जब आपके दोस्त कोई फर्माइश करें तो इसे बड़ी हमारे लिए और खुशी क्या है तो पकाईदा मैं बलप्स गर्मगवाने पे मैं खुद स्काई सीड्स शौप पे गया तो उनके जो और वो भी में ब्रांच पे उनकी जो उनके आउनर है अलियास सब हैं मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं वहां से जाकर मैंने जतनी वराइटिस के उनके पास बलप्स आए थैं हर तरणा के उनके युम से फ्ला व्लप्स लिया है और जो मेरे गार्णी फ्रेंस बलब्स लेना चाहते है बज़रिया ओर्डर के जरी भी उनके जरी अमगवा सकते हैं गर बैठे हैं या खुद भी जाके विजट कर सकते हैं उस वीडियो का जो मेरा वी लॉग था सकाई सीट पर जाने का उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रि गार्णी फ्रेंस को मैं ये ट्यूरिस बलब्स कैसे लगाते हैं नहायती इंपॉर्णर मैं टेप्स में शेयर करूंगा और जो मेरे खासतार पर फेस्बुक के जो गार्णी फ्रेंस हैं इस वीडियो को काली एंड तक जरूर देखिएगा टेप्स और इफरमेशन के हवाले से बीच में छोड़ जाएंगे तो फिर मैं आगे कुछ भी नहीं कह सकता कि आपके फिर बाद में ट्यूरिस के बड़ चलते हैं या नहीं चलते हैं और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ आगे शेयर कीजिएगा और ज सारी अभी मेरी वीडियो अभी आनी है तो आगे शरू करते हैं पहले बात मेरे गार्णी फ्रेंस मेरा जो तालुक है इस वक्त मैं लहौर सिटी में रहता हूँ लहौर सिटी यानि पाकिस्तान में लहौर सिटी के वेल लोन सेमर्स लहौर सिटी के अंदर मेरा गर है हम जो सहे में मिदानी अलाके से हमारा तालुक है पाकिस्तान में पाहडी लाके भी होते हैं लेकिन हम मिदानी अलाके हैं यह थोड़ से हमारे गरम लाके होते हैं और USDA Zone Map के मताबिक यह चूलिप्स के बलफ है जोन एक से लेकर जोन सेवन तक है बहुत असानी इनकी ग्रोथ हो जाती है बाद में इनके बलफ भी बनते हैं इसी टू ग्रो है लेकिन जोन सेवन से आगे से लेकर जोन टैन तक है इन फ्रावरिंग बलफ को चिल्ड करवाना होता है चिलिंग प्रॉसस होता है ट्यूलिप्स के जो चिलिंग प्रॉसस है वो डाई मेने का चिलिंग प्रॉसस है वो चिलिंग प्रॉसस का जो है बाद में बताऊंगा कैसे चिलिंग की जाती है हमारा जो लहौर का जोन है वो टैन ए है अगर आप इसलामबाद में थोड़ी से जाए पहाड़ी लाके पे उसका नाइन है तो अब यह स्काई सीर्ट वालों ने बाहर से जो यह हॉलेंड के यह बलब्स है जो रहने स्काई सीर्ट वालों ने मगवाए है लाज़ी बात है हॉलाइंड के आप जानते हैं यह हार्ट आफ फ्लावरिंग बलब्स है बलकर एक फ्लावर बलब का नाम उन्हें ने रखा भी हुआ है यह लिखा हॉलाइंड ब्यूटी तो लाजमी बात है ब्यूटी तो होगी इसमें इतने खुपसर प्यारे से जब यह बलफ होंगे यह खुपसर प्यारे से इस तरह के देखने में है तो सबसे पहले इंपॉर्णन टीप है कि जो आप बलफ से लें बलफ सापका चिल्ड होना चाहिए अब इसलिए बाहर से गवालेड़े से जो बलफ यहां बेचते हैं या बाहर से लोग बनगाते हैं बलफ है बाहर से बेचने Böyle क्यूट करके यहां बेचते हैं और ये बलब इस वकल मेरे कानिफरस ये अब देख रहे हैं ये बलब और ये चिल्ड है और इसमें ये देखें ये इसमें स्प्राउट है ये निकली हुई हमें यहां गरो करवाने के लिए हमारे फैबरी और मार्च में ये यहां गरो होते है यानि फैबरी और मार्च में यह प्लॉवर्स आते हैं हॉलन में जो फ्लॉवर्स इस पे आते हैं वो मई के महीने में आते हैं और वहां का तुम्परिचर होता है वह तेरा संटी क्रेट होता है और यहां हमारे पाकिस्तान में मुझड़ै स्यूविटम ए इसका जो बलुमिंग इंपरचैर है किस वकत निकलेंगे आपके यह ऐए उसवकत जो कारेश होना का चाहिए में पंधा सामस्पटैर से 16 से Gel ओना को आपके खोगता है इसे पहला होते हैं इसके इनदर इसका जो फ्लावरिंग बर्ट बाकाइदा इसके अंदर माजूद होती है जस्ट आपको आपने प्रॉपर सीजनल टाइम के मताबिक आपने इसको ग्रोग करना है अब मैं ऐस वकद मिड़् है दिसंबर का खत्म हो गया हुआ है अब मैं ऐसे ग्रोग करूंगा और दो महीने के बाद अगर मैं ये कार्ड मैं ये देखूँ ये जैसे ये बाहर ये से मैं ये मगवाय थे बलफ सार सार पहले ये डनमाक से मगवाय थे मेरे अंकल वहाँ से लेकर आए थे उनको पता कि बतीजे को शौक है तो वो लेकर आए थे तो उसमें ये देखें ये अक्टूबर, नुवंबर, दिसम्बर में ये बलफ्स लगते हैं जन्वरी, फर्वरी, मार्च बलके अक्टूबर, नुवंबर, दिसम्बर, जन्वरी में ये बलफ्स लगते हैं और फर्वरी, मार्च में जाके इसमें के बाद इस पे एपरिल में ने दखाया है एपरिल में ही में ये फ्लावर्स ये खिरते नदर आ रहे हैं जैसे ये आप चार्ट देख रहे हैं अब हम लगाएंगे जैसे मैंने का का कि मेड आफ दिसम्बर खतम हो गया हुआ है अब लगाएंगे तो दो मेहने के बाद जिसम्मर के बाद जन्वरी मिड फैवरी 60 डेस अगर ज्यादा से ज्यादा सोला सब मौसम का अपन डाउन ऊपर नीचे होता है तो फैवरी के एंड या स्टार्टिंग मार्च में इन बेखुब सरसे प्यारे से पे फ्लावर्स खेलेंगे लेकिन उस वाकत जो फैवरी के के एंड में या मार्च के शुरू में उस वाकत आपका जो टेंपरेचर है नॉर्मली 20 सेंटी ग्रेड है ओपन का जो टेंपरेचर आपन अट्मोसफेर है होना चाहिए अभी मैंने पिछले साल का टेंपरेचर इंटरनेट पर देखा है पिछले साल फैवरी के एंड में जो टेंपरेचर था दिन का जो टेंपरेचर था 20 सेंटी ग्रेड था और रात का जो टेंपरेचर था वो 12 था इस वक्त जो मैं बलप्स लगा रहा हूँ इस वक्त दिन का जो टेंपरेचर है इस वक्त 17 सेंटीग्रेड है और राद का 6 सेंटीग्रेड है और अगले पूरे एक अफ़ते तक यही टेमप्रेचर चलेगा कराची के रहने बाई हैं दोस्त हैं हम तो बल्ब से लगा देंगे लेकिन हमारा टेमप्रेचर है वहां बाई 23-24 कराची में मौसम का थोड़ी गर्मी हो जाती है तो वह लाजमी नहीं कि वह फूर सानलाइट में रखें बाद में इसको थोड़ी से शेडी अरी में चेंच बल्ब से निकल नाएंगे लेकिन फ्लावर को अची स्वावर यंद अघिलेंगे तब इस ततरके फ्लावर्स है खेलेंगे तब जब आपको प्रापर टेंपरेचर है 20 टी अब इसे प्रवाइड करें अ मेरे गार्डिट फ्रैंस, के लिए अब जहां तक आगे चिल करवाने का प्रॉसस है इसके निचे मैं को बार गार्डिफ निकली वे और यह नीचे बेबी बलप्स यह देख रहे हैं यह नीचे है बेबी बलप्स भी बन रहे हैं इसके जब इसका टाइम पीडिड खत्म हो जाएगा यानी मार्च में के फूल देने के बाद फिर उसके में बात बताऊंगा इसका चिलिंग प्रॉसस है कैसे आप बलप को सेव करेंगे क्या चिलिंग प्रॉसस होगा आइंता नेक्स टानी वाली वीडियो में आपको मैं बताऊंगा आज अब हम जरा जो कंटेनर से आप सामने पीछे देख रहे ह मैंने यह 14 इंच का यह कंटेनर लिया हुआ है इससे पहले जितने मेरे विंटर फार्विंग बलप्स की वीडियो भी तक आई है सबको मैं यही बताया भी तक जितने ही भी है कि आप हेल्थी और यह फ्रेश बलप ले अब आप देख रहे हैं बिल्कुल बकादा हो हेल्थी आप बड़े साइस के यह बलप्स हैं इन पर इवन यह सप्रॉट भी निकली हुई है सप्रॉट का मतलब है यह चिल्ड बलप है जस्ट आपको प्रॉपर इस वक्त आप लगाएंगे तो मार्च के शुरू में आपके प्यारे से खुबसे फूल खिलते इसमें चिलिप्स के नजर आएंगे अगर आप एक कंटेनर में मैं एक ही इस वक्त बलप लगाऊंगा इस तरह आप एक से ज्याना बलप्स भी लगा सकते हैं यहां से दोनों का डिफरेंस है आपका यहां से इस बलप से इस बलप का डिफरेंस है चार इंच का होना चाहिए और कितना यह बलप कि जो डीप होगा इस बलब का जो कितना डीप होगा जितना यह बलब का साइज है जैसे फार जैंब पहले कर यह बलब का साइज है अगरि मैं यहां से यहां से देखूं यह तकरीबन दो इंच का बलब है और इतना हमें यह तकरीबन यह चार इंच तक हमें डीप करना अब जो गार्डन स्वाइल अब गार्डन स्वाइल के हवाले से जरा बात करते हैं कि गार्डन स्वाइल का किस तरह का कॉम्बिनेशन होना चाहिए मेरे गार्डिन फ्रेंस अब जारा देखते हैं कि विंटर फ्लावरीं बेलब्स की स्वाइल का क्या कॉंबिनेशन होना चाहिए 30 परसन हम नॉर्मल गार्डन स्वाइल लेंगे अगर मट्टी आपकी चिकनी है ज्यादा चिकनी है तो उसमें रेट आप ज्यादा मिस्ट करें 10 परसन मैं इसमें रेट डालूंगा और 10 परसन मैं ये गोबर कीखाट बहुत ही रिफाइन किसम की गोबर की खाट होनी चाहिए ये चार्स सार प्रानिंगोबर की खात है ये लेंगे combination 20% मैं इसमें पर्मिक कंपोस्ट लूँगा 20% मैं इसमें ये पत्तो की खात ये आप देख रहे हैं ये पत्तो की खात है ये लेंगे और टॉप लेरिंग के लिए मैं ये कोकोपी लूँगा ये 10% लूँगा अब ये हंग्रट का combination कैसे हुआ 30% ये है 10% ये 40% और 10% ये है आपका 50% 20% वर्मिक कंपोस्ट 20% है आपकी पत्तो की खात और 10% ये है कोकोपी टॉप लेरिंग करी तो ये हंग्रट का combination है सबसे पहले container के जो base में जैसे छोड़ा समय ने अब इक पॉट रखावा आपको समझाने के लिए base में हम multi, rate और ये गोबर की खात तीनों को मिस्ट करके हम नीचे base में रखेंगे यहां तक उसके बाद यहां दूसरी जो तैह होगी second layering होगी यहां जो हमने बल्ब लगाना है यहां यह वर्मींग कंपोस्ट पत्तों की खात और बल्टी को पिर दबार मिस्ट करके यहां तक हम फिल ओओट करेंगे यहां में बल्ब लगाना है बल्ब लगाने के बाद ऊपर टॉप real के लिए हम फिर कोकोपीट और हल्थ को मिस्ट करेंगे ठोड़ी सी स्वाइल में और उपर से फिलिंग फिल आउट कर देंगे इसमें जहां से इसका स्प्राउट है यह है तो यह सारा का सारा कंबिनिशन था इस वेंटर फ्राउविंग बलप्स की स्वाइल के हवाले से कि मैं अब लगाते हैं एक यूलोस के बलप्स को अब यह देखें जैसे मैंने कहा यह जितना बलप का साइस है इसे आपने इतना अंदर डीपॉल करना है जैसे यह इसकी यहां से स्वाउट है यह तक्रीमने तीन से चार इंच तक आप नहीं है यहां से इसको यहां पीशे कि इसकी यहां दूसरे बलप की तरफ आते हैं उपर टॉप लेरिंग करनी है कोकोपीट और स्वाइल को मिस करके टॉप लेरिंग करनी ताके मॉस्ट्रे कंडेनेस को वहां आपने फूर सानलेट में रखना है जहां सारा दिन दूप आए तो कि आज सर्दिया है दिनका टैंप्रेचर मैंने अभी शुरू में जैसे बता है रात का सात हो जाता है तो जितनी से सॉनलाइट मिलेगी अब बने बल्ला और चिल्ड है प्रॉपर निकली हुई है आप ने बस प्रॉपर स्वापर ग्रॉफ हो और इन टाइम पर इस पर आपके स्वावर्स निकले और अभी देते हैं पानी ने पानी आप पैरी दफ़ा अच्छितर दें पानी ताकि जो मटी है पानी ब्लॉप कर ले उसके बाद कुछके स्वाइस की काफी मॉइस्ट है आपने ओवर वाटरिंग नहीं करनी ज्यादा पानी नहीं देना जब पानी की रुक्वाइर्मेंट होगी तब इसे पानी दीजिए गा और अमिल करते हैं कि मेरे गार्नी फैंस को यह वीडियो पसंद आएगी बायासिम नावास फ्रॉम वैगी सोब्कुच गादन